तो जैसे आपको पता होगा Battle Mobile India Series की Registration ओपन हो चुकी हैं तो आज हम बात करेंगे की Battle Mobile India Series में Register कैसे करें Register करने से पहले आपको इन सब बातों का ध्यान रखना होगा जैसे की जिनकी ये 16 से 18 के बीच हैं वो अपने parents की consent लेके ही Register कर सकते हैं एंड जो प्लेयर्स पार्टिसिपेड कर रहे हैं वो इंडियन होने चाहिए एंड जिस आईडी से आपने रिजिस्टर करना है उसका लेबल 15 बलस होना चाहिए एंड प्लेटिनेम टियर या उससे अबब होना चाहिए इसमें सिर्फ 4 men's quads apply कर सकते हैं कोई substitutes allowed नहीं है एंड मोस्ट इपोर्टन तिंग इस ओनली handheld mobiles allowed हैं एमुलेटर और tablet allowed नहीं हैं और आप सोचने होंगे कि trigger triggers और controllers भी allowed नहीं हैं तो चलो बास करते हैं कि registration कैसे करें तो registration के लिए आप बीजिएमाइ के official site पे जा सकते हैं या in game click करके registration वाली site open हो जाएगी तो website open होने के बाद सबसे पहले आपके पास team details का page आएगा तो सबसे पहले है team name team name आप कुछ भी रख सकते हैं जो आपका मन करें team owner name जो भी team owner है उसका नाम आएगा यहां पर email address इसमे आप अपना email address डाल देना email address जहां से बरना and 5th है mobile number city name जिस city में आप रहे हैं वही बरना है और अगर आप captain है इस team के तो आप इस box पे टिक लगा देना इसके बाद next पे click करना इसके बाद आपको बरना है captain details फर्स्ट है name इसमें आपको अपना real name डालना होगा जो आपका identity प्रूफ करेगा तो next है date of birth यह तो आप बने राम से बर दोगे उसके बाद है gender इसके बाद है character id जो आप गेम में जाके देख सकते हैं next है in game name अगर आपके name में कोई symbol है या कोई अलग से emoji है तो कोई figure की बात नहीं है क्योंकि आप अपना in game नाम direct game से copy कर सकते हैं next है id proof इसमें passport, aadhar card, driving license, voter ID, pen card, russian card का यूज कर सकते हैं next है mobile number इसको भी डबल चेक कर लेना next है city इसमें आप जिस city में रह रह रहे हैं उस city को आपको इसमें select करना होगा next है state जिस state में आप रहते हो उसको select कर लेना captain की details के बाद है next team details team details भी same है captain की details की तरह इसके बाद submit button पे click कर देना and आप ही registration हो जाएगी तो इन सारे details को भरने के बाद आपको एक confirmation mail आएगी आपकी registered email पर और अगर आपको कुछ भी change करना है तो आप एक अगस्य पहले कर सकते हैं एक link पे जाकर जो आपकी confirmation mail पे आया होगा तो अगर आपको कोई details समझ ना आई हो या आपको कुछ और पूछना हो तो आप comment section में डाल सकते हैं thank you for watching and do not forget to like and subscribe तो मिलते हैं अब next video में हुआ हुआ है